पहले दिन से और 14 वर्ष की उम्रुपूरी देने तक वो कफ के प्रभाव में होता है मतलब सीना सा यह है कि बच्चे को बच्पन में सबसे जादा कफ के ही वोगते है सबसे जादा बच्पन जो होता है कफ के प्रभाव में पिर चोज़ा वर्ष की उम्र से शुरू करते हैं लगवक साथ वर्ष की उम्र तक आज के जमाने में यह साथ वर्ष कम हो गया चाणीस तक ही हो गया है पुराने जमाने में यह साथ तक होंता बच्पन चवबर्ष की उम्र से चानीस वर्ष की उम्र तक जो व्यक्ति है इस्त्री हो या कुरुष वो पित्त के प्रभाव में होता है मानि 14 साल से लेके 40 साल तक जिदने भी रोगोंगे, 29 परसंट जो इतके . ये 40 साल मैंने किया, आयोगे तो 60 साल की बात करता, ये 40 साल मैंने इसलिए किया है कि मेरे पास अपनों पेशेंट है, जो बात के है, 40 की उमर से, इसलिए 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 बात सबसे बिड़ा हुआ है, तो 40 की उमर से हम शुरू करें और जीवन के आखरी दिन तक सबसे जादा बात का असर होगा, इसलिए पास के बात के जो रोग शुरू होंगे आपके जीवन में, उमर के आखरी दिन तक तो आपको सबसे जादा बात को बात के रोग होंगे 40+, पित्त के होंगे 41+, 4+. और कफ के हों में वन प्लस या जीरो प्लस जीरो प्लस इतनी मोटी बात की बात अब हम पढ़ते हैं अश्टान हे देव के सूत्र पर ये भूमिका मुसे बनाना इसी है जेभूमिका की मोड़ी जानकर हमगे हैं अश्टान हेर्द्यम में बागवर्टी जी कहते हैं कि जिन्दगी भर बात पित्त कफ को संतुलिक रखना ही सबसे बड़ी कला है और कौशा लिए सारी जिन्दगी आपको एक ही काम करना है प्रयास पूर्वत कि हमारा वार्थ हमारा पित्त हमारा कफ हमेशा से सुरक्षित रहे नियमित रहे संतुलिक जितना चाहिए उतना बात रहे जितना चाहिए उतना पित्त रहे जितना चाहिए उतना पित्त कफ हमारा रहे तो इसक से पहला सूत्र बहुत छोटा सा सूत्र है आपकी जी पिर में आपको समझाओंगा कि यह सूत्र का बदला क्या है और इसका असर दिखता वार्तित्यकप को जीमन भर संपलिक रखना है तो उसका पहला सूत्र है कभी भी खाना खाने के तुरंट बार पानी नहीं करना पहला सूत्र है कभी भी खाना खाने के तुरंट बार पानी नहीं करना इतना साइज ही जीवन में खाना खाने के बाद तुरंट पानी में जीवनी था लिख लिए आपने चलिए अब इसको समझते क्या कहा ये बाद बढ़ जीवना खाने के बाद पानी नहीं था तुरंट पानी नहीं था अब आद इसको उड़ना करके लेखिए कि हम तो रोज यही करते हैं। मैंने सौ ऐसे निंग्यान्य लोगों को देखा है कि वो पानी लिये भिना खाना नहीं खाते हैं। पानी पहले होता है कि वह सारे लोग तो खाने से जादा पानी की थे। और दो चार के लोड़े खाले उफे पानी के लियाते तकते हैं। अशी इस्थिटीर, अशी एफ उवस्था में। वाग्वुतिचीं इसी बात कहलें कि पानी ही नहीं पिना खाने के अदूर्ट का बात कारण Why the diet? यह जानना बहुत सूंनी है coloured एateur है neslained क psychiatा झाल और पेट चलता है भोजन जो कुछ भी हम खाते हैं वही हमारी पेट की ताकत on हमने जालका ईceksin odor सुर्ज कि आगे करिए और प्र लखाया और लस्टी सुर्ज मसे आगे करिए प्राइब कर्या कुछ इसे अथिर भर्ण से अचलता है पेट उसूर्जा को आगे के लिए फ्रांस बनाएगा। आप कुछ भी खाते हैं सब कुछ पेट आपके लिए पूर्जा का अधार बनाएगा। अब हम खाते हैं तो पेट में सब कुछ जाते हैं। पेट में फोटा सा इस्थान होता है। उसको हम हिंदी में कहते हैं आम आशे कभी आप एनरबोमी का फिजिलोजी का को एक कलेंडर आजकल आते हैं शरीर विज्ञान के जिसमें शरीर के एक एक कलेंडर को दिखाया जाता है एक कलेंडर खरीब लीजिए दसकंदर रुपकर आएगा घर में तांग कर रखी है उस किलेंड़ में आपको बताए जाएगा आपका पे는데요 नाही इस्थान है उसके भीकुल लेफ्ट में एक इस्थान है उसको आमाशे केते हैं उसी इस्थान का एक दूसरा नाम है जेटर और उसी को अग्रेजी में कहते हैं एप्टीगेस्प्यों आमाशे जेठर एप्टीगे इसमें अधिक से अधिक साड़े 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 इसमें कुछ भी कराते हैं, सब कुछ यह आमाशे में अधिक साड़े अब आमाशे में क्या होता है, छाना जैसे ही पहुंचता है यह बगवान की व्यवस्था आए जाया अगनी आमाशे में अगनी होती उसी को कहते हैं जटर अगनी मिलाके बोलते हैं जट रागनी यह जट रागनी है यह आमाशा इस्थानमर प्रदीप होने वाली अगनी है आग है यह आग ऐसी ही होती है जैसे रसोई गैस की आग आग की रसोई गैस है ना LPG सिलिंडर से जो कलेक्टिड है इस लोग आपने स्विच ओन किया आग जल गे ऐस जैसे आपने खाना खाया तुरंत आग जल गे यह आटमेटिक है रोटी का पहला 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 जुपड़ा आपने मुझ में डाला इधर आग जल जट रगनी यह अगनी तब तक जलती है जब तक खाना पच्छता है डाइजेस्ट आप खाना ठा रहे हैं अगनी जलिए अब अगनी खाने को पचाती है डाइजेस्ट कराती है वो ऐसे ही कराती है जैसे रसोई गैस आपने रसोई गैस में जो स्टोड है उसका स्विच ओन कर लिया आज जल गई अब इसके आपने जूद रख दिया थोड़ा चाबल डाल तो जब तक अगनी जलेगी तब तक खीर बन अब होने वाला एक ही काम है जो आज जेल रही थी वो भुझ गे आज अगर गुझ गही तो खाने के पचने की जो क्रिया है और रुख गही अब हमारे पेट में दो ही क्रियाएं होती है खाने के पचने में एक क्रिया है जिसको हम कहते हैं डाइजेशन दूसरी है फर्मेंटेशन फर्मेंटेशन का मतलब है सवना और डाइजेशन का माने है पचना अगर आग जलेगी तो खाना पचेगा खाना पचेगा तो उसका रस बनेगा आयुवेट के साथ से बोलगा हूँ आपकी आड़ बलेगी खाना पचेगा खाना पचेगा तो रस बनेगा जो रस बनेगा तो उसी रस में से मास बनेगा, मास जिसको आप फ्रेश करते हैं उसी रस मेंसे मज्जा बनेगी फिर उसी रस मेंसे रट बनेगा फिर उसी मेंसे वीरे बनेगा फिर उसी मेंसे हड्डियां बनेगी बोन्स फिर उसी मेंसे मल बनेगा एक्सक्रीटा स्टूल फिर उसी मेंसे मूत्र भी बनेगा तो मास, मज़ा, रक्त, वीर, मल, मूत्र, अस्थी और सबसे अंत में मेड ही है ये अब होगा जब खाना पचेगा आता है और आप तरह ध्यान से सुने इस शब्दों को मास की जरूरत है हमको मज़ा की भी जरूरत है रक्त की भी जरूरत है वीरी की भी जरूरत है अस्थी भी चाहिए मेद भी चाहिए ये सब हमें चाहिए क्या नहीं चाहिए मल नहीं चाहिए और मूत्र नहीं चाहिए तो मल और मूत्र तो बनेगा जरूर लेकिन वो हमें चाहिए नहीं शरीर को चाहिए नहीं तो शरीर हर दिन उसको छोड़ देगा, मल को भी छोड़ेगा, मुत्र को भी छोड़ेगा, बाकी जो चाहिए, शरीर उसको धारत करेगा, खाना जब हजम होगा, पचेगा, तो रस बनेगा, रस मैसे मास बचा, रक्त वीर, मल, मुत्र, रस की मेद बनेगा, मल, मुत्र की जरूरत नहीं है शरीर उसको छोड़ देगा, बाकी सब चीजों की जरूरत है शरीर उसको धारत कर देगा, ये एक है, दूसरी तरफ क्या होगा, आग नहीं जलेगी, आप में गजागट पानी पी लिया, तो वहीं खाना सड़ेगा, और सडने के बाद उसमें से जहर बनेगे तो सबसे पहला जहर जो बनता है खाना सडने के बाद, उसका नाम है यूरिक एसिड, कई बार आप डॉक्टर के पास जाते हैं आप कहने मुझे, ये तकलिफ मुझे है, वो तकलिफ तो डॉक्टर तुरण डाइग्नोसिस करके कहता, आपको यूरिक एसिड बन रहा है, तो या बंद नहीं किया, तो ये आपके शरीर को उस स्कती में ले जा सकता है, कि आप एक कदम भी चल ना सके, टोटली बैड रिडिन हो जाए, बिस्तर पे ही आपको पढ़ा रहना पड़े, पेशाप भी बिस्तर पे लिकले, और आपको संदास भी बिस्तर पे करनी पड़े, यूरिक ऐसिद इतना ख़तर ना है, वहां तक लेके जाता है, तो इसलिए खराब विश है, अच्छा नहीं है, नहीं बनना चाहिए, और यह उधारिन देता है, जब खाना सबता है, तो यूरिक ऐसिद जैसा ही और एक विश बनता है शरीर में, उसी को कहते हैं LDL, Low Density Lipoprote और एक राब कोलेस्टरॉल, डॉक्तर अब को कहता है, आप जाते हैं, विश बनता है, तो आप को कोलेस्टरॉल कों सा बहुत है, आप और जादा डीप वूचेंगे, तो कहेंगा LDL बहुत है, लो डंसी लिपोपोटिन, और इससे भी जादा खराब और एक विश है, वो है VLDL, very low density lipoprotein ये भी cholesterol जैसा ही धिश्ट है अगर VLDL बहुत बढ़ गया तो बढ़वान भी नहीं बचा सकता इत्ती खराब इस्तिती है शरी और एक उधारण देता खाना जब सड़ता है पेट में तो इसी में से कुछ और भी जहर बनते हैं उन जहर के कुछ नाम है अंग्रेजी में हम कहते हैं triglycerides डॉक्टर आपको डाइगनोस करके कहता कि आपका triglycerides बहुत बढ़े हुए है समझ लीजिए विश्ट निर्मान हो रहा है शरीद में तो कोई uric acid के नाम से कहे कोई cholesterol के नाम से कहे कोई LDL के नाम से VLDL के नाम से कहे समझ लीजिए ये सब विश्ट है और ऐसे विश्ट 103 है मैंने आपको 4-5 नाम ले ये सारे विश्ट तब बनते हैं जब खाना नहीं पच्टा खाना सड़ता है मतलब समझ लीजिए किसी का cholesterol बढ़ा हुआ है तो एक ही मिनट में ध्याद आना चाहिए खाना पच नहीं रहा है कोई कहता मेरा Trigliss और जब खाना पच नहीं रहा है क्योंकि खाने के पच्शने पर इल्वे से कुछ नहीं बनता खाने के पच्शने पर बनता है मास, मजग, रट बीर, मल, उत्र, हस्ती, मेर, यह सब पचने पर बनते हैं, नहीं पचने पर क्या बनता है, यूरिक एसे, ट्राइगलिस्राइड, कॉलेस्ट्रॉल, LDL, BNDL, यह सब बनते हैं, और यही आपको रोगों कारण बना देते हैं, मने आपके शरीक रोगों का धर बना देते हैं, तो यह पेट में आग जलनी ही चाहिए, क्योंकि बिना आग के खाना पकता नहीं है, और पचता भी भी, रसोई में आग नहीं है, आप कुछ नहीं बना सकते, पेट में आग नहीं है, कुछ नहीं पचा सकते, तो महतु की बात है, खाना खाना, नहीं, महतु की बात है, खाने को पचा ना हो आपने क्या खाया कितना खाया जी इमधीरियल है कोई कहता मैंने 100 ग्राम खाया कोई 200 ग्राम कोई 500 ग्राम यह इमधीरियल है पचाया कितना उसमें से वो मेटीरियल है वो महत्यु खाया आपने 100 ग्राम खाया और 100 ग्राम पचाया बहुत अच्छा है और 200 ग्राम आपका report card बहुत कराड़ है, 500 g खाया और उसमें से 200 g भी पचा नहीं सके तो बहुत कराड़ है, अगर 100 g खा के 200 g खा के पूरा पचा लिया, तो बहुत अच्छा आपका report card है, तो हमें ध्यान ये रखना है कि खाना, खाना, महत्व का नहीं, खाने को पचाना, और खाने को तो यह सूत्र दिया गया, खाना खाते ही तुरंत पानी नहीं पीना। आपने ठोस खाया और द्रव खाया, ये दोनों एक दूसरे में मिक्स होता है, सॉलिड और लिक्विड, अब सॉलिड और लिक्विड एक दूसरे में मिक्स होता है तो खिचुली बनता है, उसको पेस्ट करते हैं अंग्रेजी, हिंदी में कहते हैं तो खिचुली तो आपके श पेप में अगनी का सबसे बड़ा काम है खिज़ी बनाना, सॉलिड और लिखित को मिलाके उसको पेस्ट में बदल देना, यह अगने का मुख्य काम है, एक गंड़े 30 मिनट के बाद अगनी अपने आप कम हो जाती है, बुझ तो नहीं जाती है लेकिन कम हो जाती है, उसके आपके खाने का रस मनना शुरू होता है, अब आप जानते हैं कि जब भी किसी चीज का रस बनेगा, तभी उसमें पानी की ज़रूरत आईगी, आपको अगर मैं यह कहूं कि आम का रस बनेगे, तो आम कछिल काम तारेगे, फिर उसका पल्प निकालेगे, फिर पानी मिलाए पानी चाहे दूर के रूप में मिला या सीज़े पानी मिलाए, खीकुगा मैं कहूंगा आपको रस बनेगे, तो आप भी करेंगे, पल्त निकालेगे फिर पानी मिलाए, जब भी रस निर्माण होता है, बिना पानी के नहीं होता है, तो पेटना भी रस का निर्माण बिना के नहीं होने वाला तो जब देड़ घंटे के बाद ही रस बनना है तो आप खाना खाने के देड़ घंटे के बाद ही पानी पीना कुछ लोग ऐसे हैं दुनिया में जिनको खाना खाने के एक घंटे के बाद ही रस बनने लगता है कुछ ही लोग हैं, बाकी सब को नहीं बनता जो लोगों को एक घंटे में बनने लगता है वो लोग हैं जो बहुत महनत करते हैं खेत महल चलाते हैं, फाबला चलाते हैं, पत्थर तोड़ते हैं सरद पर रिक्षा खीच के ले जाते हैं फार गाड़ी लेके जाते हैं जो बहुत महंती लोग हैं उनको पेट में खाने के एक घंटे में ही रस बगने लगता है तो वो लोग जो जादा महनल कर रहे हैं वो खाने के एक घंटे बाद ही पानी पी सकते हैं लेकिन जो आपके जैसे मेरे जैसे लोग हैं कम महंती हैं हमको दिल्ड घंटे बाद ही पानी पीना अच्छा है तो क्लियर हो गया खाने के तुरन बार पानी नहीं पीना है तेज़ गंटे के बार पानी पीना है। एन गिलास, दो गिलास, तीन गिलास, पाँच गिलास, आपकी जितनी कैमेसिटीने पीने की, जितनी पियास लगी है उतना पीसकते है सब्सक्ति के पहले हम पानी पी सकते है लेकिन समय का उसमें ध्यान रखना है खाना खाने से 48 minutes तहले भी 48 minutes 48 minutes तहले आप बुलिगे यह 48 minutes का क्या calculation है एक गंटा क्यों नहीं कहा नहीं 48 minutes क्यों कहां 50 minutes भी कह सकता था बात ऐसी है कि जब आप पानी पीना शुरू करते हैं तो पानी मूँ में जाता है और बात में सभी अंगों में जाता है, मास में भी जाता है, मज्या में भी सब जबे जाता है, रक्त में भी जाता है और अंत में पानी जो सर्प्लस होता है, माले जरूरत से जादा होता है शरीप को, वो मूत्र पिंड में आके एकठा हो जाता है बात में आप यू मूत्र के साथ उसको बाहर निकालते थे तो मूँ में पानी शुरू किया मूत्र पिंड तक आने में उसको 48 मिनिट ही लगता है तो आयरवेज में ये कहा गया कि जब ये 48 मिनिट पूरा हो जाए और मूत्र पिंड में स्थिर हो जाए तो पेट तो खाली हो गया ना तब ही खाना खाना माना खाने के पहले 48 मिनिट में आप पानी पी सकते हैं जितना चाहें उतना पी सकते हैं एक गिलास, दो गिलास, तीन गिलास, क्वांटिटी आपकी capacity के उपर है तो खाने के पहले पानी पीना है तो या दो क्मीट ही गई popularity अईवनेट में ये कही गई है कि जब आप दो इल्ग का Do तो बीच में जरूर पानी पीना है दो अन्न का खाना मतला रोटी खा रहे हैं गेहूं की और चावल भी खाना है आपको चावल एक अन्न है यहूं दूसरा अन्न है मक्य की रोटी खा रहे हैं और उसके साथ चावल खा रहे हैं मक्की एक अन्न है, चावल दूसरा है, बाजरी की रोटी खा रहे हैं और चावल खा रहे हैं, बाजरी एक अन्न है, चावल दूसरा है, ज्वार की रोटी खा रहे हैं, तो जब भी दो अन्न का खाना आप खाते हैं, तो एक अन्न खाने के बाद दूसरा खाने से पहले पानी जरूर पीना, नहीं पीएं तो नुकसान कुछ नहीं होगा, लेकिन पीएंगे तो फाइदा बहुत होगा, तो खाने के बाद पानी कैसे पीना, घतर बढ़ पीना जाएंगा, यह के करके बता हूँगा, हम जब पानी पीएंगे, तो दो अन्न का खाना जब हम खा रहें अब हमको tut we talked ना थावनिस शुरू करना है नोटी काने के बाद स्भाल चाहिस जो बादे को सकाने के लिए तो अलग है जोहर कि अलग है सबीब धको पचाने के लिए जांजिया तो जब आप रोटी हा रहे थे चेहεις की तो रोटी वाले एंज्डाइम सख्री eh प्रोटी को बचाने के लिए सारी व्यवस्था कर रहा है अब अचानक से चावल खाना शुरू किया तो चावल वाले एंजाइम्स को सक्री करना पड़ेगा और रोटी वाले को थोड़ा सा डाउन करना पड़ेगा तो वो पानी से ही होता है तो फिर एक दो वोट पानी पी लिजे तो फिर चावल वाले ऐस जाएंग सक्री हो जाएंगे चावल खाने के समय ऐसी चावल के बाद और कोई तीसरा अन निखा रहे है तो फिर बीच में थोड़ा सा पानी पी लेजे ये पानी बीच में जो पीना है वो एक दो सिप से जाएंगे किस पर मैं उत्तर दूंगा लेकिन थोड़ी देश के बास अभी हम जो बात कर रहे हैं वहां तक सीमित है कि हम को बीच में पानी पीना हिजा तो बीच में पानी पीने के लिए तीन कंडिशन में बता लिए या तो गले में खाना फस गया तो मजबूरी है या तो खासी आ गई मजबूरी है लेकिन पॉजिटिवली जो बिना मजबूरी का काम है वो ये कि एक अन्न खाने के बाद दूसरा शुरू होने से पहले दो तीन से पानी पी लिजे उसके बाद दूसरा अन्न शुरू करें अब आखरी बात जो इस एक नियम से जोड़ी कुई है वो ये कि ठीक हमको समझ में आ गया खाने के गड़ गटे बाद पानी पिएंगे लेकिन खाने के तुरंद बाद कुछ और पी सकते हैं क्या पानी को छोग कर तो उसके लिए आयुवेट में कहा गया कि आप खाने के तुरंद बाद अगर पीना चाहें तो जूस पी सकते हैं फल का रस कोई भी फल का रस पी सकते हैं दूसरा कहा गया कि खाने के तुरंद बाद आप चाहें तो लस्सी पी सकते हैं और तीसरा कहा गया कि खाने के तुरंट बाद आप चाहें तो दूप पी सकते हैं तुरंट हाँ उसका भी टाइम बताने जाए तुरंट खाने के बाद अगर पीना चाहते हैं तो एक तो जूस पी सकते हैं दूसरी लसी पी सकते हैं तीसरा दूप पी सकते हैं अब बहुत अच्छा सवाल पीछे से आगया, इसका भी कोई टाइम है? हाँ है, आयो बेंगों बिना टाइम के कुछ नहीं, हर चीज के खाने का टाइम, मुंपली का दाना कब खाना चाहिए, चना कब खाना चाहिए, गुड कब खाना, इसके भी टाइम फिक्स है, मुंग की गवराईय मत इतने ज़्यादा नहीं बताऊँगा, मैं तो कंक्यूजन हो जाएगा, मैं आपको सीधे सीधे कुछ 20-25 या 50 सूप की बताने वाला हूँ, इसमें जो ध्यान रखने की बात है, हो ये, कि जब भी जूस पीना है खाने के तुरद बाद, वो सबेरे ही पी सकते ह नाश्टे के बाद, ब्रिक फास्ट के बाद, जब भी जूस पीना हो तो सबेरे ही पी सकते हैं, आप पूझेंगे क्यों, बात सीधी सी ये है, कि फल्म को या जूस को पचाने वाले जो एंजाइम्स हैं हमारे पेट में, वो सबेरे ही सबसे ज़्यादा होते हैं, तो सुब वो सब फलश आउट होगा यूरिन के साथ, उसका कुछ भी उप्योग नहीं आए, तो सुबह सुबह जूस पीना सबसे अच्छा, हरेट मून उसकी पचे हमारे श्रीय को, दुपहर के समय लसी पीना ही सबसे अच्छा, क्योंकि दुपहर के समय हमारे पेट में जो कराने वज़े हैं, दुपहर को, तो दही या दही की कोई भी चीज खाना, दुपहर को ही सबसे अच्छा, सुबह मैं तो नुकसान थोड़ा हो सकता है, कब होगा, जब आपकी उमर 40-45 क्रोस कर जाएंगी, 40-45 तक तक तो क्या मैंने बता, पित्त का प्रभाव है, पित्त का प्रभाव होता है, जो दूसरे सब को कंट्रोल कर लेता है, तो उस पर भी मैं आऊओना थोड़ी देर में, जो दो दो गिलास लस्ती पीते हैं, वो काम भी बहुत करते हैं, आप से ज़्यादा करते हैं, उस से ज़्यादा करते हैं, उनको अभी बोलो कि पांच एकड़ का खेच, जो अतना है तो वो चले जाएंगे, मेरी तो हिम्मत नहीं, आदे एकड़ में बैठ जाएंगे, तो जो गाओं में अभी महनत कर लेते हैं, हिम्मत उनमें है, उनके लिए तो कुछ चीज़े एक्सेक्शन में आ जाती हैं, मैं बात कर रहा हूँ आपकी, आप से जो शरीर शर्म जादा नहीं करते हैं, शहर में रहते हैं, ऐसे लोगों के लिए मैं आईरुवेद के नियम की बात कराओं, जो बहुत शर्म करते हैं, उनके लिए नियम बिल्कुल अलग है, तो अभी हम इतनी इसी बात पर अपने को केंड़ित करें, दूद पिएंगे रा जैसे ही सूरज दूब जाता है, दूद को पचाने वाले एंजाइन स्पेट में जबर जस्क होते हैं, तो अब माताओं को ये परिवर्तन लाना पड़ेगा, और आपको अपने बच्चों को सबेरे जूस पिला के स्कूल बेजना पड़ेगा, एक मिनट अशोग भाई का जैसे ही से बच्चे की दूद पीने की इंड़न हैं, अब माता हैं, पट्याला में हो या जलद गर में हो या दिली में, जाला कर घरों में भी देका हैं, बाता हैं अपने बच्चों को इस्कूल बेज़ रही हैं दूद पिलाकर, इन सबसे मेरी प्राथना है, कि उनको जू पिला कर देजाएं। उसको समेरे जूस पिलाना शुरू कर दीजे। पिलाना शुरू कर देजर कर देज़ें। खाने के पहले पिला है तो तब पिलाने का बुशने कशने कर दोच शुरू को पीना है और जूस पीना है